हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये सेवन जुलाई से लेकर फोर्टीन जुलाई तक की आपकी Tarot Readings हैं, Tarot प्रेडिक्शंस हैं और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है the devil और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में एक प्रेशर, एक स्ट्रेस आप महसूस कर सकते हैं। अब देखिए इस प्रेशर, इस स्ट्रेस के रीज़न सबके लिए डिफर करेंगे, लेकिन ब्रॉडर लेवल के लिए अगर हम देखें तो डेविल का कार्ड कहता है या तो आप किसी चीज़ से, सिचुएशन से बहुत अटैच हो रहे हैं और मोस्ट ऑफ the times देखिए प्रोफेशनल फ्रंट में हम अपने गोल, अपने you know जो भी हम एफर्ट कर रहे हैं उसके आउटकम से बहुत ज़्यादा अटैच हो जाते हैं और ये चीज़ें बहुत एक प्रेशर क्रिएट करती हैं। या फिर अगर आप किसी को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, डोमिनेट कर रहे हैं, या कोई अगर आपके प्रोफेशनल फ्रंट में आपको कंट्रोल कर रहे हैं, डोमिनेट कर रहे हैं, तो भी एक प्रेशर, स्ट्रेस, टेंशन हो जाती है। और इन्हीं चीज़ों को अगर आप चेक करके करेक्ट करते हैं तो इस वीक की एनर्जीज़ को बेहतर कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर डेविल, स्ट्रेस, टेंशन को सुन के आपने परेशान नहीं होना है, क्योंकि ये पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की रीडिंग है और Weekly रीडिंग में बहुत बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं। और वैसे भी Tarot Guidance के लिए होता है। अगर आप इस कार्ड से गाइडेंस लेते हैं, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया कि आप किसी भी सिचुएशन को बियॉन्ड द पॉइंट कंट्रोल ना करें, आप ना ही किसी को खुद को कंट्रोल करने दें और बहुत ज़्यादा आप अटैचमेंट किसी भी चीज़ से ना रखें। और फिर से कहूँगी इन्हीं चीज़ों को चेक करके करेक्ट करते हैं, सरेंडर मोड में रहते हैं, गोइंग विद द फ्लो वाली एनर्जीज में रहते हैं, इनफैक्ट मैं कहूँगी तो ये वीक आपका ठीक ठाक जाएगा, नहीं तो फिर आप परेशान हो सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टू ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। तो देखिए एकदम से कॉन्ट्ररी एनर्जीज प्रोफेशनल और पर्सनल फ्रंट की रहती हुई दिख रही हैं। पर्सनल फ्रंट में बहुत कॉन्फिडेंट आप चीज़ों को लेकर, सिचुएशन को लेकर होते हुए दिख रहे हैं। एंड इसी कॉन्फिडेंस के साथ जो भी पर्सनल फ्रंट में हो रहा है या फिर आप कर रहे हैं, आप चीज़ों को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं। बहुत सारे चांसेस हैं कि आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड भी कोई एक्टिविटी या तो हो रही है या फिर आप चाह रहे हैं या इसी से ही रिलेटेड आपके मन में सोच चल रही है। और जो भी आप कर रहे हैं किसी खास इंसान का एक you know support आपके लिए अवेलेबल रहता हुआ दिख रहा है। अब हो सकता है कि आप उनका सपोर्ट लें, हो सकता है आप ना लें, लेकिन बैक ऑफ द माइंड में आपके रह सकता है कि भाई अगर आपको हेल्प चाहिए, सपोर्ट चाहिए, तो कोई इंसान है जो हमेशा आपके लिए you know ready है, या मैं कहूँगी कि आपको सपोर्ट करने के लिए रेडी हैं। और हो सकता है कि यही चीज़ आपको एक कॉन्फिडेंस दे रही है, या अदरवाइज़ जो भी आप कर रहे हैं उससे रिलेटेड भी काफ़ी एक कॉन्फिडेंस आता हुआ दिख रहा है। एंड आप आउट ऑफ द कंट्री हो सकता है ट्रैवल कर रहे हैं या ट्रैवल रिलेटेड प्लानिंग चल रही है, या फिर आउट ऑफ द सिटी भी हो सकता है कि आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर करना चाह रहे हैं। All in all personal front काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है, एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट भी रहती हुई दिख रही है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए टू द सी का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि जितना आप गोइंग विद द फ्लो वाली एनर्जीज में रहेंगे उतना इस वीक को बेहतर करेंगे। और देखिए ये पर्सनल, प्रोफेशनल किसी भी फ्रंट की गाइडेंस हो सकती है, लेकिन प्रोफेशनल फ्रंट के लिए ज़्यादा रहती हुई दिख रही है, क्योंकि प्रोफेशनल फ्रंट में हमने देखा या तो आप चीज़ों को बहुत ज़्यादा कंट्रोल कर रहे हैं या फिर कोई आपको कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। और यहाँ पे गाइडेंस का कार्ड बहुत क्लियरली कहता है कि जितना अपने आप को फ्री रखेंगे, जितना you know going with the flow वाली एनर्जीज में रहेंगे, इन द मोमेंट में रहेंगे, उतना आप चीज़ों को बेहतर करेंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Leo साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टेन ऑफ कप्स रिवर्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में कहीं एक डिससेटिस्फेक्शन किसी भी लेवल पे आप महसूस कर सकते हैं, कहीं वो एक हैप्पीनेस, वो एक जॉय नहीं रहती हुई दिख रही है। अब देखिए मैं ये आपको बिल्कुल भी नहीं कह रही हूँ कि कोई इशू हो रहा है, कोई मसला हो रहा है, क्योंकि ten of cups is not a negative card, ये एक बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है। लेकिन ये कार्ड इस वीक आप लोगों के लिए रिवर्स है तो कहीं you know कुछ के लिए छोटे मोटे रीजंस हो सकते हैं, कुछ के लिए आपका ही कोई बिलीफ सिस्टम हो सकता है जो आपको बॉदर कर रहा है, या फिर आपके वर्क फ्रंट में जो भी लोग आपके लिए काम करते हैं या फिर आपके साथ काम करते हैं उनके साथ छोटे मोटे इश्यूज भी एक रीज़न रह सकता है आपकी डिससेटिस्फेक्शन का, या फिर किसी लेवल पे आपके इतना नहीं खुश रहने का, क्योंकि ये टेन नंबर है और ये रिवर्स है तो हो सकता है कि किसी काम पे आप बहुत टाइम से फोकस कर रहे हैं, उसको कंप्लीट करना चाह रहे हैं और वो कंप्लीट नहीं हो रहा है, इसलिए भी आप थोड़ा सा लो फील कर रहे हैं, या फिर आपको ऐसे लग रहा है कि भाई जो एक अप्रिसिएशन आपको मिलनी चाहिए थी, जो एक रिकग्निशन जो भी काम आप कर रहे हैं आपको मिलना चाहिए था, वो आपको वर्क फ्रंट में नहीं मिल रहा है।
तो देखिए फिर से कोई मेजर रीज़न नहीं रहता हुआ दिख रहा है और थोड़ा सा आप अपने थॉट प्रोसेस को चेक करके करेक्ट करेंगे, थोड़ा सा आप जो भी चीज़ आपको बहुत ज़्यादा बॉदर कर रही है उस पर इतना अटेंशन ना दे के कैसे इन चीज़ों को आप ठीक कर सकते हैं, कैसे खुद को आप बेटर फील करा सकते हैं, उस पर फोकस करेंगे तो इस वीक की एनर्जीज़ को आप बहुत बेहतर करेंगे। और देखिए फिर से मैं कहूँगी कि ओवरऑल कहीं फीलिंग्स, इमोशंस, सेंटिमेंट्स, रिलेशनशिप्स आपके वर्क फ्रंट में ज़्यादा आपको you know bother कर रहे हैं, या फिर मैं कहूँगी अगर बॉदर नहीं भी कर रहे हैं तो वो एक फोकस आपका ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द हेरोफेंट रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि या तो पीछे किसी चीज़ को लेकर आप बहुत रिजिड, बहुत फिक्सेटेड हो रहे थे और इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि भाई इतना रिजिड, इतना फिक्सेटेड होके काम नहीं चलेगा, थोड़ा तो फ्लेक्सिबल होना पड़ेगा, या फिर आप बहुत ज़्यादा ही रिजिड और फिक्सेटेड हो रहे हैं। तो देखिए अगर आपको इस चीज़ की अवेयरनेस है और आप ऑलरेडी चेक करके करेक्ट कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आप अवेयर नहीं हैं और ओवर रिजिड, ओवर फिक्सेटेड होते जा रहे हैं तो इससे आप you know चीज़ों को ख़राब कर सकते हैं। और हो सकता है कि अगेन इस टाइम आप नहीं देख पा रहे हैं, आप नहीं समझ पा रहे हैं, लेकिन जब भी, भी हम बहुत रिजिड हो जाते हैं, बहुत फिक्सेटेड हो जाते हैं, तब कहीं हम अपने और ऑप्शंस को नहीं देख पाते हैं, तब कहीं you know हम बहुत ही ज़िद्दी हो जाते हैं, स्टबन हो जाते हैं और ऐसे में देखिए हम खुद का ही नुकसान करते हैं। तो अगर आपको इस चीज़ का एहसास हो ये रीडिंग देखकर तो इसको ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। और दूसरी बात ये कार्ड कहता है जो भी घर के बड़े हैं उनके साथ छोटे-मोटे इश्यूज रह सकते हैं और हो सकता है कि वो ज़िद्दी हो रहे हैं, वो पुरानी सोच को लेकर बहुत फिक्सेटेड हो रहे हैं और आपको उनके साथ डील करना पड़ रहा है और इसलिए आप थोड़े से परेशान हो रहे हैं, क्योंकि ये कार्ड रिलीजियस स्पिरिचुअल एक्टिविटीज़ को भी रिप्रेजेंट करता है। तो कुछ के लिए हो सकता है कि आप किसी रिलीजियस स्पिरिचुअल प्लेस को विजिट करना चाह रहे हैं या फिर किसी रिलीजियस स्पिरिचुअल एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करना चाह रहे हैं और इससे रिलेटेड इश्यूज मसले हो रहे हैं, या फिर आपको ऐसे लग रहा है कि भाई टू मच हो गया है ये रिलीजियस स्पिरिचुअल एक्टिविटीज़ और आप थोड़ा सा इन्हीं चीज़ों से ब्रेक लेना चाह रहे हैं। तो देखिए जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन फिर से एक चीज़ आपको ज़रूर कहना चाहूँगी कि बिल्कुल भी you know आप चीज़ों को लेकर फिक्सेटेड और रिजिड ना हो, क्योंकि ऐसी एनर्जीज़ में फिर हम you know बहुत अपने जो बाकी के ऑप्शंस होते हैं उनको नहीं एक्सप्लोर कर पाते हैं और हम अपना बहुत ज़्यादा नुकसान करते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए क्लीन it up का कार्ड है। बहुत क्लियर मैसेज है कि जो भी चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं, जो भी चीज़ें आपको बॉदर कर रही हैं, अगर हम पर्सनल फ्रंट में देखें तो पुरानी सोच हो सकती है, पुराने ख्यालात हो सकते हैं, बहुत ही रिजिड फिक्सेटेड बिलीफ सिस्टम हो सकते हैं जो आपको सर्व नहीं कर रहे हैं, या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ जो आपको लाइफ में पीछे की तरफ लेकर जा रहे हैं, उनको आप let go करें, उनको क्लीन करें। और प्रोफेशनल फ्रंट में कहीं you know रिलेशनशिप्स किसी लेवल पे हो सकते हैं, या फिर आप बहुत ज़्यादा इमोशनल सेंटिमेंटल चीज़ों को लेकर हो रहे हैं। ये एक चीज़ हो सकती है जो आपको पीछे की तरफ खींच रही है या फिर जिसकी वजह से इश्यूज मसले हो रहे हैं, तो इसको क्लीन करें। और देखिए कुछ के लिए लिटरल लेवल पे भी हो सकता है कि आपके वर्क प्लेस में या फिर आपके घर में कोई भी एरिया है जहाँ पे क्लटर है। मोस्ट ऑफ द टाइम्स क्या होता है ना, हमारी टेरेस होती है, हमारा स्टोर रूम होता है, उसमें हम हर चीज़ को डंप करते रहते हैं और हम टाइम टू टाइम उसको नहीं क्लीन करते हैं फॉर व्हाट एवर रीज़न, हमारे जस्टिफाइड रीजंस भी होते हैं, तो उस एरिया को भी क्लीन करें, क्योंकि जब हमारे एक्सटर्नल फ्रंट में भी कोई एरिया क्लीन नहीं होता है, ट्रस्ट मी, वो एक्सटर्नल फ्रंट पे इश्यूज और मसले क्रिएट करता है। तो ऑल इन ऑल ये कार्ड कहता है कि कोई भी चीज़ जहाँ पे क्लटर है, जहाँ पर you know एक सफाई नहीं है, वो हमारा माइंड भी हो सकता है, वो हमारे घर का कोई कोना हो सकता है, वो हमारे वर्क फ्रंट का कोई कोना हो सकता है, उसको हमने इस वीक ज़रूर क्लीन करना है। और आप ऐसा करेंगे, आप देखेंगे कि कैसे चीज़ें बेहतर हो रही हैं आपकी लाइफ में। एंड Astrology से आप लोगों के लिए सैटर्न ग्रह का कार्ड है, इसके हिसाब से बेज ब्राउन कलर्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द मैजिशियन रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में या तो आप ओवर कॉन्फिडेंट हो रहे हैं या फिर अंडर कॉन्फिडेंट हो रहे हैं, या फिर you know या तो आप लोगों को, चीज़ों को, सिचुएशंस को थोड़ा सा मैनिपुलेट कर रहे हैं, डिप्लोमेटिकली डील कर रहे हैं, या फिर कोई इंसान है आपके प्रोफेशनल फ्रंट में वो मैनिपुलेटिव हो रहे हैं, वो डिप्लोमेटिकली आपके साथ डीलिंग्स कर रहे हैं। और देखिए हर सिनारियो में थोड़ा सा अलर्ट रहना, थोड़ा सा कॉशियस रहना बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, थोड़ा सा चीज़ों को चेक करके करेक्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आप मैनिपुलेटिव हो रहे हैं और आपको लगता है कि भाई आपके इंटेंशंस, मोटिव्स ठीक हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन थोड़ा सा भी आपको लगे कि आपके इंटेंशंस ठीक नहीं हैं, ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए इस एनर्जीज़ के साथ लॉन्ग टर्म में हमें बेनिफिट नहीं होता है, ये बहुत ही एक शॉर्ट टर्म का बेनिफिट होता है जो कि अगेन मैं कहूँगी लॉन्ग टर्म में हमें परेशान करता है। And at the same time अगर आपको लगे कि भाई आपके वर्क फ्रंट में कोई इंसान थोड़ा सा मैनिपुलेटिव हो रहे हैं, डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, उनके इंटेंशंस ठीक हैं, कोई बात नहीं, लेकिन ज़रा सा भी आपको लगे कि उनके इंटेंशंस ठीक नहीं हैं, आपने तुरंत you know alert होना है और थोड़ा सा कॉशियस होना है, ब्लाइंड ट्रस्ट उन पे नहीं करना है।
ओवर कॉन्फिडेंट हो रहे हैं तो भी चीज़ें ख़राब होंगी, क्योंकि कहते हैं ना over confidence leads to destruction. और अगर अंडर कॉन्फिडेंट हो रहे हैं तो भी आप ट्रू you know अपनी कैपेबिलिटीज़ के हिसाब से अपने काम को नहीं कर पाएंगे। तो देखिए इन्हीं सब चीज़ों का ख्याल रखें और बहुत सारे चांसेस हैं कि आप बहुत सारी चीज़ें एक साथ कर रहे हैं या फिर बहुत सारी चीज़ें आपके माइंड में एक साथ चल रही हैं, जिसकी वजह से या फिर अदरवाइज़ भी आप अच्छे से फोकस नहीं कर पा रहे हैं, आपका उस तरीके से कंसंट्रेशन नहीं बन पा रहा है। और अगर ये भी पाएँ आप तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। और मुझे ऐसे लगता है कि ऐसे में जब आप चीज़ों को प्रायोरिटाइज़ करते हैं, यानी कि सबसे ज़्यादा आपके लिए क्या अहम है, इम्पॉर्टेंट है, उस पर आप फोकस करते हैं, बाकी चीज़ों को थोड़ा सा पॉज करते हैं और फिर you know धीरे धीरे बाकी चीज़ों पे जाते हैं। जब आपका एक काम ट्रैक पे आ जाता है या फिर हो जाता है तो आप बेहतर तरीके से चीज़ों को मैनेज कर पाते हैं। और ये सिर्फ और सिर्फ ये एग्जाम्पल है, आपकी सिचुएशन है, आपने इन्हीं सब चीज़ों का ख्याल रख के कैसे इस वीक की एनर्जीज़ को बेहतर कर सकते हैं उस पर फोकस करना है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टेम्परेंस रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि शायद आप कोई चीज़ या तो वो ज़रूरत से ज़्यादा कर रहे हैं या फिर ज़रूरत से कम कर रहे हैं। अब देखिए ये थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफ़र करेगा क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप ओवर केयरिंग, ओवर लविंग किसी इंसान के लिए या फिर किसी सिचुएशन के लिए हो रहे हैं, और कुछ के लिए हो सकता है कि आप बिल्कुल ही अटेंशन नहीं दे रहे हैं। और देखिए दोनों सिनेरियो में खुद को चेक करके करेक्ट करना है, क्योंकि कोई भी चीज़ ना तो ज़रूरत से ज़्यादा ठीक होती है ना ही ज़रूरत से कम ठीक होती है। एक बैलेंस्ड एनर्जीज, एक मॉडरेट तरीके से चीज़ों को डील करना ही आइडियल सिचुएशन होती है। अब देखिए ये सिर्फ और सिर्फ मैंने आपको एग्जाम्पल दिया। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी चीज़ को लेकर या तो आप ओवर एफर्ट कर रहे हैं, ओवर एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, और कुछ के लिए हो सकता है कि आप बिल्कुल भी एक्शन इनिशिएटिव नहीं ले रहे हैं। तो फिर से कहूँगी कि थोड़ा सा बैलेंस तरीके से चीज़ों को डील करें और कहीं पर्सनल फ्रंट में भी आप उतना फोकस कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं और कैसे you know आप चीज़ों पे फोकस कर पाएँ, कॉन्सेंट्रेट कर पाएँ दोनों ही फ्रंट्स के लिए, इस पे आप ज़रूर you know attention दें, इसको ज़रूर आप चेक करके करेक्ट करें। कुछ के लिए हो सकता है अगेन पर्सनल फ्रंट में भी एक से ज़्यादा चीज़ों में आपने खुद को इन्वॉल्व किया हुआ है और ये भी एक रीज़न है बैलेंस नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप कहीं गए हुए थे और इस वीक आप वापस आ रहे हैं। तो देखिए कुछ भी नेगेटिव दोनों ही फ्रंट्स में नहीं होता हुआ दिख रहा है, बट ये छोटे मोटे इश्यूज रहते हुए दिख रहे हैं और मैंने बहुत डिटेल में आपको बताया किस तरीके के इश्यूज रह सकते हैं और इन्हीं चीज़ों को अगर आप थोड़ा सा ख्याल रखते हैं इस वीक की एनर्जीज़ को आप बहुत बेहतर करेंगे, और अगर ऐसा नहीं करेंगे तो फिर थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है येन, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक अगर आप थोड़ा सा रिसेप्टिव एनर्जीज में रहते हैं, होता है ना कभी-कभी हम ओवर गिविंग होते हैं और आपके पर्सनल फ्रंट के लिए भी टेम्परेंस का कार्ड किसी चीज़ के ओवर होने की बात करता है, तो हो सकता है कि आप ओवर गिविंग हो रहे हैं अपने पर्सनल फ्रंट में या फिर प्रोफेशनल फ्रंट में आप ओवर एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं। और ये कार्ड कहता है कि अगेन एक बैलेंस आपने मेंटेन करना है, मेक श्योर कि आप जितना दे रहे हैं उतना आप रिसीव भी कर रहे हैं। और देखिए, मैंने हमेशा अपने रीडिंग्स में कहा है कि जब रिलेशनशिप्स में स्पेसिफिकली गिविंग एंड रिसीविंग में एक बैलेंस नहीं होता है तभी चीज़ें ख़राब भी होती हैं। तो फिर से कहूँगी कि इस वीक आप थोड़ा रिसीविंग वाली एनर्जीज में भी रहें और ऐसा करेंगे तो इस वीक को ओवरऑल ही आप बेहतर करेंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Aries साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of red, maroon, rust इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सेवन ऑफ पेंटिकल्स। और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप किसी चीज़ को लेकर या फिर इन जनरल ही एक प्लानिंग कर रहे हैं। अब देखिए, ये प्लानिंग किसी के साथ हो सकती है, यानी कि जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनके साथ बैठकर आप प्लानिंग कर रहे हैं या फिर मन में आपकी प्लानिंग चल रही है। और देखिए, प्लानिंग किसी भी चीज़ को लेकर हो सकती है, लेकिन इस कार्ड के हिसाब से आप थोड़ा सा पॉज लेके चीज़ों को समझना चाह रहे हैं। जिस भी मकाम पे आप हैं उससे आपको नेक्स्ट स्टेप क्या लेना चाहिए, आपको क्या डायरेक्शन लेनी चाहिए, आप उसके बारे में ज़्यादा सोचते हुए दिख रहे हैं। आप जो कर रहे हैं आपको वैसे ही करते रहना चाहिए, आपको यू टर्न लेना चाहिए, राइट टर्न लेना चाहिए, लेफ्ट टर्न लेना चाहिए। आखिर you know आपको क्या डायरेक्शन इस पॉइंट ऑफ टाइम से लेनी चाहिए या फिर जिस मकाम पे आप हैं अपने प्रोफेशनल फ्रंट में उससे लेनी चाहिए। और हो सकता है कि इसी से ही रिलेटेड आप थोड़ा सा पीछे मुड़कर भी चीज़ों को देखना चाह रहे हैं। भाई पीछे आपने क्या किया जिससे कि आपको फ़ायदा हुआ, मुनाफा हुआ, और क्या किया जिससे कि नुकसान हुआ। और इन्हीं चीज़ों को कंसिडर करते हुए आप future course of action, future जो भी डायरेक्शन लेना चाहते हैं उसको डिसाइड करना चाह रहे हैं। तो देखिए, ऑल इन ऑल बहुत न्यूट्रल ये वीक रहता हुआ दिख रहा है। ना तो कुछ बहुत ग्रेट होता हुआ दिख रहा है, ना ही कुछ खराब होता हुआ दिख रहा है। एक सोच, एक प्लानिंग फ्यूचर को लेकर इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए थ्री ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड सेलिब्रेशन की बात करता है, रीयूनियन की बात करता है, गेट टुगेदर की बात करता है, ज़्यादा सोशलाइज करने की बात करता है।
क्योंकि आप लोगों के लिए ये कार्ड इस वीक रिवर्स है। कुछ के लिए हो सकता है कि ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा हो रही हैं, यानी कि आपको ऐसे लग रहा है कि भाई eating, drinking, merry making, partying. अब देखिए पार्टी रीयूनियन भी हो सकती है, गेट टुगेदर भी हो सकता है, सेलिब्रेशन जैसे कि शादी, एंगेजमेंट या फिर कोई भी चीज़ हो सकती है। और बहुत ज़्यादा you know इन्हीं चीज़ों में आपकी इन्वॉल्वमेंट रह रही है और आपको ऐसा लग रहा है कि भाई टू मच हो गया, थोड़ा सा आप ब्रेक चाहते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि you know आप इन चीज़ों में खुद को इन्वॉल्व तो कर रहे हैं, यानी कि पार्टिसिपेट तो कर रहे हैं, लेकिन इतना एंजॉय नहीं कर रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि भाई किसी गेट टुगेदर सेलिब्रेशन में किसी लव्ड वन के साथ थोड़ा सा मनमुटाव हो गया या फिर कुछ इशू छोटा मोटा या फिर मसला हो गया। तो देखिए all in all personal front के लिए भी चीज़ें ठीक ठाक रहती हुई दिख रही हैं। अगेन कुछ भी ख़राब नहीं होता हुआ दिख रहा है। ये कार्ड कहीं सेलिब्रेशन या फिर गेट टुगेदर रीयूनियन किसी भी लेवल पे होने की बात करता है या फिर ज़्यादा सोशलाइज करने की बात करता है। और अगर ये सब चीज़ें नहीं हो रही हैं तो अपने क्लोज वंस, अपने लव्ड वंस या फिर फैमिली मेम्बर्स के साथ हो सकता है आप ज़्यादा कनेक्ट करना चाह रहे हैं, ज़्यादा इंटरैक्ट कर रहे हैं, या फिर आपको ऐसा लग रहा है कि ओवर ही डिस्कशंस किसी चीज़ को लेकर हो रहे हैं, ओवर ही बातचीत हो रही है। तो देखिए इसी के अराउंड चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं और ठीक ठाक ये वीक पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड भी रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए मिल्क एंड हनी का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि भाई जो भी हो रहा है ना उसको अच्छे से इंजॉय करें। मिल्क एंड हनी कहीं you know एक रिचनेस को रिप्रेजेंट करते हैं या फिर बहुत एक अबंडेंट एनर्जीज को रिप्रेजेंट करते हैं। तो जो भी you know फिर से मैं कहूँगी अच्छी चीज़ें हैं उनको खुल के एंजॉय करें, क्योंकि पर्सनल फ्रंट में हमने देखा कि एक्टिविटीज़ हो रही हैं लेकिन शायद आप किसी भी रीज़न की वजह से नहीं इंजॉय कर पा रहे हैं, या फिर हो सकता है कि कुछ छोटे-मोटे इश्यूज़ रह रहे हैं और अगर आप उन पे बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं और फिर से कहूँगी इंजॉय चीज़ों को नहीं कर पा रहे हैं। और ये सिर्फ और सिर्फ एक एग्जाम्पल है, कोई भी रीज़न रह सकता है, सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। इनको अपने ऊपर हावी ना होने दें, इंजॉय करें, मस्ती करें, मज़ा करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए विस्ता का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of yellow and orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे संडे एंड थर्सडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लियोज आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आपको ऐसे लग सकता है कि बस थक गए। और देखिए यहाँ पे इस थकावट के, इस एग्जॉस्टेड वाली एनर्जीज़ के लिए सब लियोस के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। लेकिन ब्रॉडर लेवल के लिए अगर हम देखें तो हो सकता है कि किसी चीज़ को लेकर स्पेसिफिकली या फिर ओवरऑल ही आप बहुत एफर्ट कर रहे हैं, आप बहुत मेहनत कर रहे हैं, लेकिन आपको वो रिजल्ट नहीं मिल रहा है जो आप चाह रहे हैं या फिर आपको लगता है कि जो आप डिज़र्व करते हैं। और इसीलिए कहीं अगेन कहूँगी एक थकावट आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। आपको ऐसे लग सकता है कि बस अब और हिम्मत नहीं है चीज़ों को परस्यू करने की, एफर्ट करने की, मेहनत करने की। और देखिए जब भी भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि ये नाइन नंबर का कार्ड है, आप अपनी मंजिल मकसद के बहुत करीब हैं और अभी वक्त नहीं है गिव अप करने का, अभी वक्त नहीं है कि आप थक के हार मान लें। थोड़ा सा और एफर्ट करेंगे, थोड़ी सी और मेहनत करेंगे, अपनी मंजिल अपने मकसद को आप डेफिनेटली पा लेंगे। तो गिव अप ना करें और चीज़ों को लेकर मायूस ना हो। हो सकता है कि किसी चीज़ को लेकर आप थोड़ा सा हर्ट भी महसूस कर रहे हैं, लेकिन जो भी रीज़न रहे आपने अगेन मैं कहूँगी गिव अप नहीं करना है, क्योंकि आप अपनी मंजिल मकसद के बहुत करीब हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि पर्सनल फ्रंट में एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी आप महसूस कर रहे हैं, बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होकर चीज़ों को डील कर रहे हैं और कहीं देखिए या तो आपका खर्चा हो रहा है या फिर आपके पास पैसा आ रहा है और दोनों ही सिनारियों में आप अच्छा फील करते हुए दिख रहे हैं। यानी कि अगर आपका खर्चा हो भी रहा है तो ये चीज़ आपको परेशान नहीं कर रही है। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि बहुत टाइम से कोई चीज़ आप परचेज करना चाह रहे थे, किसी भी रीज़न की वजह से नहीं कर पा रहे थे। कुछ के लिए लिटरली ये रीज़न हो सकता है कि मनी थोड़ा सा शॉर्ट हो रहा था और कुछ के लिए अदरवाइज भी हो सकता है कि आप अभी सोच रहे थे, आप चीज़ों को समझ रहे थे, तो इस वीक वो बड़ी परचेज आप करते हुए दिख रहे हैं। नहीं तो अदरवाइज भी जिस भी चीज़ पे खर्चा हो रहा है, अगेन कहूँगी आपको परेशान नहीं कर रहा, एक अच्छी फीलिंग दे रहा है। और कुछ के लिए फिर से कहूँगी मनी पैसा या तो आपके पास आता हुआ दिख रहा है या फिर मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों को आप एंजॉय करते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि ये किंग का कार्ड है। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई मेल फिगर है जो बहुत प्रैक्टिकल है, रियलिस्टिक है, वेल ऑफ हैं, उनकी तरफ से एक सपोर्टिव एनर्जीज आपके लिए रहती हुई दिख रही हैं। ओवरऑल पर्सनल फ्रंट ठीक ठाक जाता हुआ दिख रहा है और प्रोफेशनल फ्रंट के लिए मैंने आपको कहा कि अगर आप गिव अप नहीं करते हैं, आप हिम्मत नहीं हारते हैं, आप you know effort करते हैं, तो जो भी आप चाहते हैं डेफिनेटली आप उसको पालेंगे। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए पीस का कार्ड है। तो देखिए कुछ के लिए हो सकता है ये कार्ड कह रहा है कि एक पीस, एक सुकून किसी भी लेवल पे आप महसूस कर रहे हैं और कुछ के लिए हो सकता है ये कार्ड कह रहा है कि जो भी सिचुएशन रहे, जो भी सर्कमस्टांसेस रहें, आपका फोकस पीस मेंटेन करने पे होना चाहिए। कितनी बारी लव्ड वन के साथ कोई आर्ग्यूमेंट हो जाती है, हम इतना ज़्यादा उस आर्ग्यूमेंट को विन करने में, यानी कि उस बहस को जीतने में फोकस कर रहे होते हैं कि इन द प्रोसेस हमारे मन का सुकून जाता है, हमारे मन का चैन जाता है और at the end of the day हमें ये लगता है कि भाई क्यों हम खाम खा ही इस चीज़ में उलझे। तो देखिए इसी चीज़ का आपने ख्याल रखना है, जो भी हो आपने अपना सुकून, अपना पीस नहीं खोने देना है, आपने इन्हीं चीज़ों को सबसे ज़्यादा अहमियत देनी है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Cancer साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Virgos आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है the sun. The sun is one of the best card in tarot. ये कार्ड सक्सेस को रिप्रेजेंट करता है, विक्ट्री को रिप्रेजेंट करता है, पॉजिटिव आउटकम, पॉजिटिव रिजल्ट को रिप्रेजेंट करता है, हैप्पीनेस, जॉय, क्लैरिटी, जो भी अच्छी चीज़ें होती हैं उन सब चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है। और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहता हुआ दिख रहा है। पीछे अगर किसी चीज़ को लेकर बहुत एक कन्फ्यूजन हो रहा था, आपको समझ में नहीं आ रहा था कि आप क्या करें, आप बहुत परेशान हो रहे थे, तो इस वीक बहुत ज़बरदस्त एक क्लैरिटी आती हुई दिख रही है। पीछे एफर्ट कर रहे थे तो सक्सेस आपको इस वीक मिल रहा है या फिर एक पॉजिटिव आउटकम आपको मिल रहा है। और फिर से कहूँगी ओवरऑल एक हैप्पीनेस, जॉय रहती हुई दिख रही है। आपको लोग काफ़ी अप्रिशिएट करते हुए दिख रहे हैं, बहुत पॉजिटिविटी भी रहती हुई दिख रही है, या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड के साथ आप चीज़ों को डील कर रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। तो देखिए प्रोफेशनल फ्रंट से पर्सनल फ्रंट एकदम से ऑपोजिट जाता हुआ दिख रहा है। जहां प्रोफेशनल फ्रंट में आप चीज़ों को एंजॉय करते हुए दिख रहे हैं, एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट रह रहा है, वहीं पर्सनल फ्रंट में कहीं आपने बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर ली हुई हैं और इसीलिए या फिर कोई और भी रीज़न हो सकता है, एक प्रेशर, एक बर्डन आप महसूस कर रहे हैं, आप अपनी मंजिल, मकसद को क्लियरली देख नहीं पा रहे हैं। एंड कहीं देखिए इस प्रेशर, इस बर्डन का रीज़न सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि शायद आप लोगों को ना नहीं कह पा रहे हैं, आप अपना तो काम कर ही रहे हैं, अपने लव्ड वंस, क्लोज वंस का भी काम आप करते हुए दिख रहे हैं। और अगर ऐसा आप पाएँ तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए ये कार्ड कहता है कि अगर आपने अपने प्रेशर को ऑफलोड नहीं किया या फिर मैं कहूँगी कि अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को कम नहीं किया, तो फिर आगे चल के आप परेशान हो सकते हैं, आपकी फिजिकल बॉडी में इसका इफेक्ट हो सकता है।
यानी कि फिजिकल बॉडी में भी इश्यूज मसले रह सकते हैं। तो पर्सनल फ्रंट में ज़रूर इस चीज़ का ख्याल करें, जितना कर सकते हैं उतना ही करें। जैसे होता है ना रबर बैंड, आप उसको थोड़ा सा स्ट्रेच करते हैं ठीक रहता है, लेकिन जब आप ज़रूरत से ज़्यादा उसको स्ट्रेच करते हैं तो टूट जाता है। इसी तरीके से टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि जितना आप कर सकते हैं उससे थोड़ा सा आप ज़्यादा करते हैं ना तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा करते हैं एफर्ट, मेहनत या फिर अपने ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आप जितनी निभा नहीं सकते हैं उससे भी ज़्यादा अपने ऊपर ले लेते हैं तो फिर आप परेशान होते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल आप ज़रूर रखें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए नो प्लेस लाइक होम का कार्ड है। अगेन ये कार्ड भी आपको यही मैसेज देता है कि अपने आप को जितना कंफर्टेबल रख के आप चीज़ों को करेंगे, अपनी स्टेबिलिटी सिक्योरिटी पे फोकस करते हुए या उसको मेंटेन करते हुए आप चीज़ों को करेंगे तो आप इस वीक को बेहतर करेंगे, नहीं तो फिर आप परेशान हो सकते हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए नेपच्यून का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समुद्र के रंग होते हैं, सी ग्रीन, सी ब्लू आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लिब्रास आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द फूल रिवर्स। और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप काफ़ी चीज़ों को लेकर, लोगों को लेकर या फिर सिचुएशन को लेकर लापरवाह हो रहे हैं। एक बहुत केयरलेस वाली एनर्जीज रह रही हैं जहाँ पे आप बिना सोचे समझे चीज़ों को करते जा रहे हैं। एक इमेच्योर एनर्जीज हैं, आप अनकैलकुलेटेड रिस्क भी लेते हुए दिख रहे हैं। और देखिए ऐसा आप भी पाएँ तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि केयरफ्री एनर्जीज बहुत अच्छी बात होती है। इन द मोमेंट में रहना, गोइंग विद द फ्लो वाली एनर्जीज में रहना भी बहुत अच्छी बात है। लेकिन जब भी, भी इन द प्रोसेस हम इमेच्योर तरीके से चीज़ों को डील करना शुरू कर देते हैं, हम बहुत लापरवाह, बहुत केयरलेस हो जाते हैं। उस टाइम हम नहीं देख पाते हैं, लेकिन फिर आगे चल के चीज़ें ख़राब होती हैं और हम बहुत परेशान होते हैं। हमें बहुत रिग्रेट होता है कि काश उस टाइम थोड़ा सा समझदारी से चीज़ों को डील कर लिया होता। और अगर आप पहले से ही इस रीडिंग को देख रहे हैं तो कार्ड आपको यही एडवाइस कर रहा है कि अभी वक्त है, आप समझ जाएं। कोई भी चीज़ अगर आपको नहीं समझ में आ रही है, आप हंड्रेड परसेंट नहीं श्योर हैं, कोई तो इंसान आपकी लाइफ में होगा जिन पे आप बहुत ट्रस्ट करते हैं, जो एक्सपीरियंशियल हैं, उनसे ज़रूर आप अच्छे से डिस्कस करें, उनसे ज़रूर आप सलाह लें।
और बिना सोचे समझे कोई भी रिस्क आप ना लें, कोई भी काम आप ना करें, क्योंकि फिर से मैं कहूँगी इस वीक आप शायद नहीं चीज़ों को देख पाएंगे, लेकिन आगे चलकर आप काफ़ी परेशान हो सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फोर ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आप बहुत ज़्यादा रिजिड हो रहे थे, फिक्सेटेड हो रहे थे, तो इस वीक कहीं एक फ्लेक्सिबिलिटी लाते हुए दिख रहे हैं। किसी भी चीज़ को आपने बहुत टाइटली पकड़ा हुआ था, आप क्लिंगी हो रहे थे, तो इस वीक किसी भी लेवल पे आप let go करते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस सब लिब्रास के लिए डिफर करेंगी। कुछ के लिए कोई कनेक्शन हो सकता है, होता है ना कभी-कभी किसी इंसान के लिए हमारे पेरेंट्स होते हैं टाइम्स, या बच्चे होते हैं, या रोमांटिक रिलेशनशिप में हमारे पार्टनर होते हैं, कोई भी इंसान हो, हमें ऐसे लगता है कि बस you know इनके बगैर हमारी ज़िंदगी पॉसिबल नहीं है, और हम बहुत उनसे एक्सपेक्टेशंस रखना शुरू कर देते हैं। हम उनके लिए बहुत पॉजेसिव हो जाते हैं, ऑब्सेसिव हो जाते हैं, बहुत क्लिंगी हो जाते हैं, और कहीं you know हम अपने रिलेशनशिप को भी किसी लेवल पे ख़राब करते हैं। और जब हमें ये एहसास होता है कि भाई इन्हीं एनर्जीज़ की वजह से हमारा रिलेशनशिप ख़राब हो रहा है, जब तक हम थोड़ा सा लेटिंग गो वाली एनर्जीज़ में नहीं रहेंगे हमारा रिलेशनशिप बेहतर नहीं होगा, तब you know हम थोड़ा एक फ्लेक्सिबिलिटी लेकर आते हैं, let go करते हैं चीज़ों को और अपने रिलेशनशिप को भी बेहतर करते हैं। और हो सकता है इस चीज़ का एहसास लिब्राज आपको हो रहा है। इनफैक्ट देखिए लेटिंग गो वाली एनर्जी सब लिब्राज के लिए डिफर करेंगी। कुछ के लिए जैसे कि अभी मैंने आपको बताया इस तरीके की लेटिंग गो वाली एनर्जीज हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि आप थोड़े से मायूस हो रहे हैं इसलिए let go कर रहे हैं। और ये सिर्फ और सिर्फ एक एग्जाम्पल है, सबके लिए डिफरेंट चीज़ें होंगी, डिफरेंट सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस होंगे जिनमें एक लेटिंग गो वाली एनर्जीज आप रखते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि किसी लव्ड वन की कोई बात आपको बहुत बुरी लग गई, आपने बहुत टाइटली उस बात को पकड़ा हुआ था और इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि बस बहुत हो गया भाई, let go कर दो। कुछ के लिए कोई आदत हो सकती है, कोई बिहेवियर हो सकता है, अगेन कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको इस वीक आप let go करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की एनर्जीज हैं, आपकी पूरी ज़िंदगी की एनर्जीज नहीं है। तो इस वीक के लिए अगेन एक लेटिंग गो वाली एनर्जीज, एक फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा आप लोगों के लिए रहती हुई दिख रही है। और लिब्रास एक्चुअली में ये एक आइडियल सिचुएशन भी होती है। एक कहावत है इंग्लिश में, relationships are like birds, when you hold them too tight they die, when you hold them too loose they fly. यहाँ पर देखिए रिलेशनशिप्स को लेकर कोट है, लेकिन हर सिचुएशन में ये एप्लीकेबल होता है। हम जब एक बैलेंस तरीके से चीज़ों को डील करते हैं तो ज़्यादा अपनी लाइफ को बेहतर और ईजी करते हैं। जब भी, भी हम किसी भी चीज़ को लेकर ओवर हो जाते हैं या फिर अंडर हो जाते हैं, यकीन मानिए हम चीज़ों को ख़राब करते हैं। तो जो भी आप कर रहे हैं एक्चुअली में ठीक करते हुए दिख रहे हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आपका खर्चा हो रहा है, पैसा आपके हाथ से निकल रहा है, खासकर जो मनी आपने सेव किया था वो you know आपको स्पेंड करना पड़ रहा है या फिर आप स्पेंड कर रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए टाइम टू गो का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि जो भी आप चाहते हैं, चाहे वो प्रोफेशनल फ्रंट हो या पर्सनल फ्रंट हो, उसके लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए कहते भी हैं ना, vision without action is nothing, तो एक्शन लेना बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप अपने ख्वाब को पूरा करना चाहते हैं, और इस चीज़ का भी ख्याल इस वीक ज़रूर रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए सेजिटेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था लिब्रास आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए स्कॉर्पियोस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है किंग ऑफ सोर्ड्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में हो सकता है कि आपकी किसी अथॉरिटेटिव फिगर के साथ ज़्यादा बातचीत हो रही है, ज़्यादा इंटरेक्शंस हो रहे हैं और कहीं देखिए पॉजिटिव डायरेक्शन में ये इंटरेक्शंस नहीं जाते हुए दिख रहे हैं। छोटे-मोटे मसले, छोटे-मोटे इश्यूज रह सकते हैं। अब देखिए घबराने की बात नहीं है क्योंकि ये Weekly रीडिंग है। Weekly रीडिंग में बहुत बड़ी कोई चीज़ नहीं होती है, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है और सिंपली हो सकता है कि डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो रहा है, जो आप चाह रहे हैं या फिर जो आपका व्यू पॉइंट है उससे वो एग्री नहीं कर रहे हैं, और इसको लेकर फिर से मैं कहूँगी छोटे-मोटे इश्यूज रह सकते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि एक पावर पोजीशन अथॉरिटी आप मेंटेन करना चाह रहे हैं और इससे रिलेटेड इश्यूज हो रहे हैं, उस तरीके से आपको वो अथॉरिटी नहीं मिलती हुई दिख रही है। कुछ के लिए हो सकता है आप प्रमोशन चाह रहे हैं, उससे रिलेटेड इश्यूज हो रहे हैं। तो देखिए ब्रॉडर लेवल के लिए किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड रिवर्स है, तो इन्हीं सब चीज़ों के अराउंड चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं और इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड मसले भी छोटे-मोटे रहते हुए दिख रहे हैं। King of swords is not a negative card, तो कुछ भी नेगेटिव नहीं होता हुआ दिख रहा है। एंड कुछ के लिए हो सकता है कि आप बहुत प्लानिंग, बहुत स्ट्रेटेजी बना के चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं और उस तरीके से आप प्लानिंग स्ट्रेटेजी नहीं बना पा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप बहुत अपने लिए स्टैंड लेना चाह रहे हैं, क्लैरिटी के साथ चीज़ों को करना चाह रहे हैं और उतनी क्लैरिटी के साथ आप चीज़ों को नहीं कर पा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है अगेन बहुत लॉजिकली आप चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं लेकिन उतना लॉजिकली आप नहीं डील कर पा रहे हैं। इनफैक्ट मैं कहूँगी कुछ के लिए हो सकता है कि आप ओवर लॉजिकल हो रहे हैं और कुछ के लिए हो सकता है कि आप होना चाह रहे हैं, नहीं हो पा रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि आप बहुत ज़्यादा किसी चीज़ की फ़िक्र, किसी चीज़ की चिंता कर रहे हैं। अब देखिए फिर से कहूँगी इस चीज़ को सुन के परेशान ना हो क्योंकि आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की रीडिंग है।
और देखिए रीज़न परेशानी का, स्ट्रेस का, टेंशन का सबके लिए डिफ़र करेगा, लेकिन ये मैं आपको डेफिनेटली कह सकती हूँ कि एक्सटर्नल फ्रंट पे इतना इशू मसला नहीं रह रहा है जितना you know आप उसको अपने माइंड में सोच रहे हैं या फिर जितना उसको आप अपने माइंड में बड़ा कर रहे हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि भाई कोई तो वाकई में रीज़न है परेशानी का, कुछ के लिए हो सकता है कि छोटी मोटी चीज़ें आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं और आपने उनको अपने माइंड में बहुत बड़ा बनाया हुआ है। और दोनों ही सिनारियों में देखिए आप परेशान तो होते हुए दिख रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ ये कार्ड कहता है कि थोड़ा सा पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड में रहना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब मुझे पता है बहुत सारे लोग कहेंगे कि मैम कहना बहुत आसान होता है, करना मुश्किल होता है। And I know I have also gone through this. बहुत सारे लोग बोलते हैं भाई पॉजिटिव सोचो, पॉजिटिव सोचो, और जितना हम पॉजिटिव सोचने पे फोकस करते हैं उतना ही नेगेटिव थॉट्स मन में आते हैं। तो देखिए आप थोड़ा सा अगर अपने थॉट्स को ऑब्जर्व करते हैं और जो भी नेगेटिव थॉट आता है उसके लिए इमीडिएटली आप खुद को बोलते हैं रिकॉल, कैंसिल, डिलीट। और यहाँ पे देखिए लॉजिक यही होता है कि उस नेगेटिव थॉट को हम यूनिवर्स तक नहीं जाने दे रहे हैं, क्योंकि जो भी थॉट यूनिवर्स के पास चला जाता है वो मैनिफेस्ट हो जाता है, फिर चाहे वो नेगेटिव हो या फिर पॉजिटिव हो। तो जैसे ही हम अपने थॉट्स को ऑब्जर्व करना शुरू करते हैं और नेगेटिव थॉट को हम बोलते हैं रिकॉल, यानी कि हम उसको वापस बुला लेते हैं, कैंसिल करते हैं, डिलीट करते हैं, तो कहीं सबसे पहली चीज़ वो थॉट हमारा मैनिफेस्ट नहीं होता है। और उसी जगह पर जब हम पॉजिटिव थॉट को रिप्लेस करते हैं, यानी कि मेरे मन में थॉट आ रहा है कि भाई ये इंटरव्यू मैं नहीं क्लियर कर पाऊंगी, तो मैंने तुरंत बोलना है रिकॉल, कैंसिल, डिलीट, और उसी से ही रिलेटेड एक पॉजिटिव थॉट क्रिएट करना है। Definitely I will be able to clear the interview. क्यों नहीं कर पाऊंगी, क्या रीज़न है, जब मुझे आता है, मैंने पढ़ाई करी है, या फिर मन में थॉट आता है कि भाई पढ़ाई नहीं करी तो फिर मैं पढ़ाई पे फोकस करूं। इस तरीके से देखिए जब हम अपने थॉट्स को ऑब्जर्व करते हैं और अगर वो बेबुनियाद होते हैं, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया कि भाई मेरी पूरी तैयारी है फिर भी मन में थॉट आ रहा है, तो फिर मैं खुद को बोलती हूँ कि भाई जब तैयारी करी है तो डरने की क्या बात है, होगा क्लियर, ये नहीं होगा तो दूसरा क्लियर होगा। और अगर मन में थॉट आता है कि भाई तैयारी नहीं करी है तो मैं तैयारी पे फोकस करती हूँ, तो हम चीज़ों को बेहतर करते हैं, लाइफ को आसान करते हैं। और ये जो एक नेगेटिव थॉट प्रोसेस होता है, या फिर मैं कहूँगी नेगेटिव थॉट प्रोसेस का पैटर्न होता है, इसको हम तोड़ते हैं, इसमें से खुद को बाहर निकालते हैं, बेटर फील करते हैं, चीज़ों को आसान करते हैं। I hope कि आपको समझ में आ रहा है मैं क्या कह रही हूँ, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको ये नहीं कह रही कि आप पॉजिटिव सोचें, मैं एक्चुअली मैं आपको तरीका बता रही हूँ कि कैसे आप you know एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड अपने लिए ला सकते हैं।
और ट्रस्ट मी, इस चीज़ को आप फॉलो करेंगे, इस वीक की एनर्जीज़ को आप बेहतर करेंगे, नहीं तो थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए थिंकर का कार्ड है। अब देखिए, थिंकर कुछ के लिए हो सकता है कि आप बिना सोचे समझे चीज़ें कर रहे हैं, तो इस सिनेरियो में थिंकर का कार्ड कहता है भाई थोड़ा सोच लो, समझ लो, बिना सोचे समझे चीज़ें मत करो। कुछ के लिए हो सकता है कि आप ओवर थिंकिंग कर रहे हैं और उस सिनेरियो में ये कार्ड कहता है कि भाई इतना भी सोचने की ज़रूरत नहीं है। तो दोनों ही सिनेरियो में कहीं एक बैलेंस तरीके से रहना है, क्योंकि कोई भी चीज़ ना तो ज़रूरत से ज़्यादा ठीक होती है ना ही ज़रूरत से कम। एक बैलेंस, एक मॉडरेट तरीके से ही चीज़ों को करना आइडियल सिचुएशन होती है। तो इस चीज़ का ख्याल आप इस वीक ज़रूर रखें। और इनफैक्ट देखिए, पर्सनल फ्रंट के लिए नाइन ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप ओवर थिंक कर रहे हैं, और मैंने अभी आपको बताया कि कैसे आप इसमें से खुद को बाहर निकाल सकते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल फिर से कहूँगी इस वीक आपने ज़रूर रखना है अगर आप चाहते हैं कि ये वीक आपका बेहतर जाए। एंड Astrology से आप लोगों के लिए प्लूटो का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of yellow and orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे संडे एंड थर्सडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए सैटरडे से आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टू ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स। और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में चीज़ें बहुत ज़्यादा in and out, up and down होती हुई दिख रही हैं। अब सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि इंटरनली यानी कि मन ही मन में बहुत सारी चीज़ें आपके माइंड में चल रही हैं और आप एक चीज़ पे फोकस ही नहीं कर पा रहे हैं। एक चीज़ पे कॉन्सेंट्रेट करते हैं तो दूसरी चीज़ आपके माइंड में आ जाती है, दूसरी पे करते हैं तो तीसरी आ जाती है। और कुछ के लिए हो सकता है कि एक्सटर्नल फ्रंट में बहुत सारी चीज़ें आपके सामने हैं, बहुत सारे वर्क में आप इन्वॉल्व हैं और इसीलिए शायद किसी भी एक वर्क पे आप पूरी तरीके से फोकस नहीं कर पा रहे हैं, कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं। एक काम करते हैं तो आपको लगता है भाई दूसरा काम रह रहा है, दूसरा काम करते हैं तो आपको लगता है पहला या फिर तीसरा काम रह रहा है। तो कुछ इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं और इसीलिए मैंने कहा up and down, to and fro आप होते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई डिसीजन, कोई चॉइसेस आपको लेनी है और आप कहीं एक चॉइस पे नहीं फोकस कर पा रहे हैं, या फिर मैं कहूँगी एक चॉइस को नहीं डिसाइड कर पा रहे हैं। बहुत सारी चीज़ें अगेन या फिर बहुत सारी चॉइसेस आपके मन में चल रही हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी दिन आप बहुत ग्रेट फील करते हैं, बहुत अपने गोल मकसद के लिए मोटिवेटेड होते हैं और दूसरे दिन आप बहुत डीमोटिवेटेड डीमोटिवेटेड फील करते हैं। तो फिर से कहूँगी इस तरीके की एनर्जीज हैं और two of pentacles is not a negative card, तो कुछ भी खराब नहीं हो रहा है, लेकिन अगर इन्हीं चीज़ों को आप अच्छे से मैनेज करेंगे तो ये वीक आपका अच्छा जाएगा और नहीं करेंगे तो थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। अगेन देखिए, परेशानी इसलिए नहीं है कि कोई चीज़ गलत हो रही है, कोई चीज़ ख़राब हो रही है, इसलिए कि शायद आप चीज़ों को मैनेज नहीं कर पा रहे हैं।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एस ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड है। तो देखिए दोनों ही फ्रंट्स के लिए पेंटिकल्स के कार्ड्स हैं और ये कार्ड्स कहते हैं कि या तो आप बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होकर चीज़ों को डील कर रहे हैं या फिर करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। और कहीं देखिए मनी, फाइनेंसेस, ये चीज़ें एक फोकस रहती हुई दिख रही हैं और इन्हीं चीज़ों को लेकर छोटे-मोटे इश्यूज, मसले दोनों ही फ्रंट्स में रह सकते हैं। अब देखिए इस चीज़ को सुन के फिर से कहूँगी परेशान ना हो, क्योंकि दोनों ही नेगेटिव कार्ड्स नहीं हैं, दोनों ही बहुत ही पॉजिटिव कार्ड्स हैं। जस्ट you know इस वीक रिवर्स हैं तो छोटे-मोटे इश्यूज जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में होते हैं वो रहते हुए दिख रहे हैं। अब एस ऑफ पेंटिकल्स को खास कर देखें पर्सनल फ्रंट के लिए तो हो सकता है कि आपका ज़्यादा खर्चा हो रहा है और पैसा आपके हाथ से निकल रहा है। अगेन सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई बड़ी परचेज बहुत टाइम से आप करना चाह रहे थे, कहीं नहीं कर पा रहे थे और इस वीक आप कर रहे हैं, या फिर you know कुछ के लिए हो सकता है कि आप पैसे को सेव करना चाह रहे थे और कहीं आप उस तरीके से सेव नहीं कर पा रहे हैं। अगेन देखिए जो भी दो चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने आपको कहा, सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। और देखिए कहीं एस ऑफ पेंटिकल्स के कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं तो यहाँ पर जो गेट है, जब ये कार्ड रिवर्स आता है तो वो भी बंद होने की बात करता है। तो हो सकता है कि कोई चीज़ आप करना चाह रहे हैं या कहीं आप जाना चाह रहे हैं और उसके लिए आपको ऐसे लग रहा है कि दरवाज़ा बंद है। और फिर से देखिए रिवर्स है तो यही कहूँगी मैं कि उतनी स्टेबिलिटी, उतनी सिक्योरिटी आप नहीं महसूस कर रहे हैं। अगर किसी रिलेशनशिप में कमिटमेंट चाह रहे हैं, स्टेबिलिटी चाह रहे हैं, तो उतनी एक कमिटमेंट आपकी तरफ से या आपके पार्टनर की तरफ से नहीं रह रही है, वो एक स्टेबिलिटी आप नहीं महसूस कर रहे हैं। और थोड़ा सा मैं आपको ये भी कहूँगी कि पैसे को संभाल के खर्च करें, बिना सोचे समझे ना खर्च करें, क्योंकि फिर आप बाद में परेशान हो सकते हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि भाई आपका you know पैसा खो रहा है, I don't know how it sounds, मतलब आप पैसे को संभाल के रखें। पहले ज़माने में तो बोलते थे ना कि आपकी जेब कट गई तो उस तरीके से आपका पैसा खो गया। और आजकल के ज़माने में देखिए हम बोलेंगे कि आप बैंक की कोई भी डीलिंग कर रहे हैं थोड़ा सा सोच समझ के करें, अपने पैसे को संभाल के रखें, गिर सकते हैं, कोई आपसे ले सकता है आपको थोड़ा सा मैनिपुलेट करके, तो बस इन्हीं चीज़ों का भी थोड़ा सा ख्याल आप ज़रूर रखें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है बाय द बुक का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि आप बहुत ज़्यादा हो सकता है बाय द बुक चल रहे हैं, जो कि बहुत अच्छी बात होती है। लेकिन जब हम बोलते हैं ना लकीर के फ़कीर हो जाते हैं, तब हम और ऑप्शंस और चॉइसेस को नहीं देख पाते हैं। हम बहुत you know एक रिजिड फिक्सेटेड होकर चीज़ों को डील करते हैं और ऐसे में कहीं फिर से मैं कहूँगी हम बाकी चीज़ों को नहीं एक्सप्लोर कर पाते हैं, बाकी के अपने ऑप्शंस को नहीं देख पाते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखें, थोड़ा सा अगर आप फिक्सेटेड हो रहे हैं इन अ पॉजिटिव सेंस बहुत अच्छी बात है, लेकिन आपको लगे कि आप ओवर ही हो रहे हैं, आप इधर उधर भी नहीं देख पा रहे हैं, when I से इधर उधर नहीं देख पा रहे हैं यानी कि अगेन अपने बाकी के ऑप्शंस को नहीं समझ पा रहे हैं, तो ज़रूर खुद को चेक करके करेक्ट करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए यूरेनस का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था सैजिटेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एस ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में छोटे मोटे चैलेंजेस, छोटे मोटे इश्यूज रह सकते हैं। अब देखिए डरने की बात नहीं है, क्योंकि ये कार्ड ये भी कहता है अगर आपने फाइटिंग स्पिरिट रखी, अगर आप लॉजिकली चीज़ों से डील करेंगे तो आपकी विक्ट्री होगी, आपको सक्सेस मिलेगी। अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं तो सोर्ड ज़रूर है, सोर्ड यानी कि चैलेंजेस ज़रूर हैं, लेकिन साथ ही साथ सोर्ड के ऊपर क्राउन भी है जो कि विक्ट्री को रिप्रेजेंट करता है, जो कि सक्सेस को रिप्रेजेंट करता है। तो फिर से कहूँगी कि विक्ट्री होगी, सक्सेस होगी, लेकिन आसानी से नहीं होगी। होता है ना कभी-कभी हम बहुत थोड़ा सा एफर्ट करते हैं और एकदम से हमें हमारा डिज़ायर्ड आउटकम मिल जाता है, हमें सक्सेस मिल जाती है। और कभी-कभी छोटे-मोटे चैलेंजेस होते हैं और हम उनसे जब फाइट बैक करते हैं तब हमें जाके सक्सेस मिलती है। तो कहीं इस तरीके का सिनेरियो इस वीक रहता हुआ दिख रहा है। एंड एक मैसेज ये कार्ड आपको देता है कि आप इस वीक ज़रूर फाइटिंग स्पिरिट रखें। अब फाइटिंग का मतलब ये नहीं है कि जो भी हमारे आसपास के लोग हैं हमने उनसे फाइट करना है। मोस्ट ऑफ द टाइम्स कोई भी चीज़ जब हम नहीं अचीव कर पा रहे होते हैं या फिर जो भी ऑब्स्टिकल्स होती हैं, अड़चने होती हैं, वो हमारा नेगेटिव थॉट होता है, वो हमारे नेगेटिव बिलीफ सिस्टम्स होते हैं। और अगर हम इनसे लड़ाई कर लेना, यकीन मानिए कोई ऐसी चीज़ नहीं है दुनिया की जिसको हम अचीव नहीं कर सकते हैं। लेकिन होता क्या है ना कि हम एक्सटर्नल फ्रंट पे फाइट करते हैं, जो इंटरनल फ्रंट पे अपने ही नेगेटिव विचारों से, अपने ही नेगेटिव बिलीफ सिस्टम से फाइट करनी होती है, वो हम नहीं करते हैं, उसके लिए हम अवेयर ही नहीं होते हैं। और दूसरी बात, अगर कोई आपको डोमिनेट करने की कोशिश कर रहे हैं या फिर you know आपको मैनिपुलेट कर रहे हैं, तो आपने ये भी नहीं होने देना, आपने अपने लिए स्टैंड्स लेने हैं। और ये भी देखिए एक तरीके की फाइटिंग स्पिरिट है कि आपने गिव अप नहीं करना है, आपने सबमिसिव होके किसी का गलत नहीं सहन करना है। और फिर से कहूँगी, इस तरीके की एनर्जीज रखेंगे तो देखेंगे by the end of the week आपको सक्सेस मिल रहा है, विक्ट्री मिल रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द वर्ल्ड का कार्ड है। तो सबसे पहली चीज़ द वर्ल्ड का कार्ड कहता है कि आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड कोई एक्टिविटी, कोई चीज़ या तो हो रही है या फिर आप चाह रहे हैं या सिंपली आपके मन में एक सोच रह रही है। अब देखिए ये थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आप out of the country travel करना चाह रहे हैं, वीज़ा, पासपोर्ट, इन्हीं सब चीज़ों पे फोकस कर रहे हैं या फिर इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड कोई काम आप कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं या एक सोच चल रही है। और कुछ के लिए हो सकता है कि कोई आपका loved one out of the country रहता है, उनके साथ आपकी ज़्यादा इंटरेक्शंस हो रही हैं। और देखिए जो भी दो चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा सबके लिए डिफरेंट सिचुएशन सर्कमस्टांसेस रहेंगे क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। और दूसरी बात, ये कार्ड ये भी कहता है कि एक फेज़ आपकी लाइफ का इस वीक कंप्लीट हो सकता है और नया शुरू हो सकता है। अब देखिए ये Weekly रीडिंग है तो कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं रहेगी। होता है ना कभी कभी सिंपली कोई काम हम बहुत टाइम से कर रहे हैं और हमें लग रहा है कि बस अब ये कंप्लीट हो जाए, वो कंप्लीट ही नहीं हो रहा, तो इस वीक वो कंप्लीट होता हुआ दिख रहा है। या फिर पार्टनर के साथ बहुत टाइम से लड़ाई चल रही थी और आर्ग्यूमेंट्स हो रहे थे, इस वीक हो सकता है कि आप दोनों ही एक दूसरे के साथ बैठकर डिसाइड करें कि बस you know अब और आर्ग्यूमेंट्स नहीं करेंगे, अब थोड़ा सा कैसे रिलेशनशिप को बेहतर कर सकते हैं, कैसे एक दूसरे के साथ पीस मेंटेन कर सकते हैं, उस पर फोकस करें। तो देखिए ये सिर्फ और सिर्फ मैंने एग्जाम्पल्स दिए हैं कि किस हिसाब से कुछ चीज़ें एंड हो रही हैं, कुछ चीज़ें शुरू हो रही हैं। और फिर से कहूँगी ये बहुत छोटी मोटी सी चीज़ें रहेंगी, इक्का दुक्का लोगों के लिए बड़ी चीज़ रह सकती है। जैसे कि अभी मैंने आपको एग्जाम्पल दिया कि भाई बहुत ज़्यादा डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो रहा है, आर्ग्यूमेंट हो रही है, तो दोनों ही म्यूचुअली डिसाइड कर रहे हैं कि भाई इसको ख़त्म करते हैं, अब थोड़ा you know peacefully आगे चीज़ों को डील करते हैं। या फिर अगर लड़ाई किसी के साथ हो रही थी तो वो लड़ाई ख़त्म हो रही है। अगेन देखिए मैं सिर्फ आपको एग्जाम्पल्स दे रही हूँ, कोई भी चीज़ हो सकती है जो किसी लेवल पे एंड हो रही है, नई चीज़ शुरू हो रही है, या फिर क्लोजर आपको नहीं मिल रहा था तो इस वीक क्लोजर एक मिलता हुआ दिख रहा है। अगेन किसी चीज़ को कंप्लीट करके फ्रेश तरीके से नई चीज़ की तरफ आप जाते हुए दिख रहे हैं। All in all personal front अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से अ लेग अप का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि अगर आपको किसी भी चीज़ को लेकर किसी से भी हेल्प या सपोर्ट की ज़रूरत है तो आप हिचकिचाएं नहीं, क्योंकि मोस्ट ऑफ the times हमें ऐसे लगता है कि भाई सामने वाला मना कर देगा, हम उनसे इस चीज़ का जिक्र ही नहीं करते हैं, हम उनको कहते ही नहीं हैं। कितनी बारी हमारी अपनी ईगो होती है कि भाई हमें तो किसी की हेल्प नहीं चाहिए, हम खुद कर लेंगे। और दोनों ही सिनेरियो में देखिए जब हेल्प चाहिए तो चाहिए है, और हम अपने ही काम को डिले करते हैं, अपना ही नुकसान करते हैं। तो फिर से मैं कहूँगी कि ये कार्ड आपको मैसेज दे रहा है, सपोर्ट आपके आसपास है और अगर आपको ज़रूरत है तो आप हेजिटेट ना करें, ज़रूर उन लोगों को रीच आउट करें जो आपको हेल्प कर सकते हैं, सपोर्ट कर सकते हैं। जो भी आपकी सिचुएशन है, जो भी आपके सर्कमस्टांसेस हैं। फिर से देखिए Weekly रीडिंग है तो बहुत छोटी-मोटी ही चीज़ें रहेंगी। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Gemini साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था कैप्रिकॉर्न्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए एक्वेरियस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सेवन ऑफ सोर्ड्स रिवर्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में आप किसी चीज़ से एस्केप करना चाह रहे हैं, किसी चीज़ को अवॉइड इग्नोर करना चाह रहे हैं, लेकिन आप नहीं कर पा रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे सबके लिए सिचुएशन सर्कमस्टांसेस डिफर करेंगे। कुछ के लिए कोई इंसान हो सकता है जिनको आप अवॉइड करना चाह रहे हैं, एस्केप करना चाह रहे हैं, आप अपफ्रंट होकर उनसे डील नहीं करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए जो भी काम आप कर रहे हैं आप उसको अवॉइड करना चाह रहे हैं, उससे एस्केप करना चाह रहे हैं। और यहाँ पे देखिए जो भी चीज़ से आप एस्केप करना चाह रहे हैं, कहीं बहुत चोरी छुपे आप गायब होना चाह रहे हैं, लेकिन अगेन कहूँगी ऐसा नहीं आप कर पा रहे हैं। और फिर से रीज़न सबके लिए डिफ़र करेगा, सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफ़र करेंगे। और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी या तो आप थोड़े से मैनिपुलेटिव हो रहे हैं या फिर जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं वो काफ़ी मैनिपुलेटिव हो रहे हैं। और अगर ऐसा आप भी पाएँ तो ज़रूर कॉशियस रहें, एक ब्लाइंड ट्रस्ट, ब्लाइंड फेथ किसी पे भी ना करें, क्योंकि सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड चीटिंग की भी बात करता है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप हर इंसान पे डाउट करें, बट डेफिनेटली थोड़ा सा कॉशियस आपने ज़रूर रहना है। ब्लाइंड ट्रस्ट, ब्लाइंड फेथ हर इंसान पे नहीं करना है। जैसे ही आपको थोड़ा सा भी डाउट होता है तो आपने you know again cautious रहना है, अपनी इनर वॉइस को आपने ज़रूर सुनना है, क्योंकि देखिए हमारी inner voice most of the times हमें बता देती है कि ये चीज़ ठीक नहीं है, ये इंसान गलत है, लेकिन हम सुनते नहीं हैं, हम उसको अवॉइड करते हैं। तो इन्हीं सब चीज़ों का ख्याल इस वीक ज़रूर रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि जो भी आप पर्सनल फ्रंट में कर रहे हैं, छोटे-मोटे चैलेंजेस, छोटे-मोटे इश्यूज रह सकते हैं, यानी कि एक स्मूथ गोइंग नहीं रहती हुई दिख रही है। लेकिन ये कार्ड साथ ही साथ विक्ट्री और सक्सेस की भी बात करता है, यानी कि ये कार्ड कहता है अगर आपने एक्स्ट्रा एफर्ट लिया, अगर आपने एक्स्ट्रा इनिशिएटिव्स लिए, आपने will power रखी, डिटर्मिनेशन के साथ चीज़ों को डील किया, आपने गिव अप नहीं करा, आप बहुत ईजीली इन्हीं चैलेंजेस को ओवरकम कर पाएंगे, जो आप चाहते हैं उसको अचीव कर पाएंगे। तो फिर से देखिए ये कार्ड सक्सेस प्रॉमिस करता है, ये कार्ड विक्ट्री प्रॉमिस करता है, लेकिन चैलेंजेस के बाद। तो चैलेंजेस अगर इस वीक किसी भी चीज़ के लिए आप महसूस करें तो आप घबराएं ना, आप अपने माइंड में रखें कि ये चैलेंजेस अगर आपने ओवरकम कर लिए will power determination के साथ, तो डेफिनेटली आप उस चीज़ को अचीव कर पाएंगे जो आप चाहते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए ट्रुथ बी टोल्ड का कार्ड है। और देखिए इसकी गाइडेंस पर्सनल, प्रोफेशनल किसी भी फ्रंट के लिए हो सकती है, लेकिन ज़्यादा मुझे प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहती हुई दिख रही है, क्योंकि प्रोफेशनल फ्रंट में सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड चीटिंग को रिप्रेजेंट करता है और ट्रुथ बी टोल्ड का कार्ड कहीं you know सच से खुद को वाकिफ़ करने की बात करता है। तो फिर से गाइडेंस का कार्ड आपको यही मैसेज दे रहा है कि जब तक कि आप श्योर ना हो, जब तक कि आप चीज़ों को लेकर क्लियर ना हो, जब तक कि आप कंप्लीटली सच से वाकिफ़ ना हो, तब तक आप you know चीज़ों को डील ना करें, तब तक आप खुद को उसमें इन्वॉल्व ना करें। यानी कि नटशल में सच से खुद को वाकिफ़ ज़रूर करें, कोई बड़ा डिसीजन, कोई बड़ी चॉइस, कोई बड़ा एक्शन, कोई बड़ा इनिशिएटिव लेने से पहले। एंड Astrology से आप लोगों के लिए मार्स का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of red, maroon, rust इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द हैंगमैन रिवर्स। और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप थोड़ा सा स्टक महसूस कर सकते हैं। होता है ना कभी-कभी हमें लगता है कि हम बहुत कुछ कहना चाहते हैं, नहीं कह पा रहे हैं, बहुत कुछ करना चाहते हैं, नहीं कर पा रहे हैं। अब इस कार्ड को भी आप देखें तो इनके हाथ भी बंधे हुए हैं, पैर भी बंधे हुए हैं और कुछ ऐसी ही सिचुएशन आपकी भी रह सकती है। अब देखिए इस चीज़ को देखकर सुनकर आप डरें ना, क्योंकि ये Weekly रीडिंग है। Weekly रीडिंग में बहुत बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं, छोटी मोटी चीज़ें एट टाइम्स हमें परेशान करती हैं या फिर उनकी वजह से हम स्टक महसूस करते हैं। वैसी ही एनर्जीज इस वीक आप लोगों के लिए रहती हुई दिख रही हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि काफ़ी टाइम से या कुछ टाइम से ऐसी एनर्जीज थी और इस वीक आप बहुत कॉन्शियस एक एफर्ट कर रहे हैं खुद को इन एनर्जीज में से बाहर निकालने के लिए। और देखिए इस कार्ड का मैसेज आपके लिए ये होता है कि आप थोड़ा सा अपना नज़रिया चीज़ों को देखने का बदलें, आप थोड़ा सा you know अपना परसेप्शन बदलें, क्योंकि कितनी बारी हम बहुत फिक्सेटेड होकर चीज़ों को डील कर रहे होते हैं और ऐसे में हम बहुत सारी और पॉसिबिलिटीज़ को नहीं देख पाते हैं, बहुत सारे और जो भी अगेन पॉसिबिलिटीज़ होती हैं उनको नहीं समझ पाते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। और कुछ के लिए देखिए ये कार्ड ये भी मैसेज देता है कि एट टाइम्स हमें छोटे-मोटे एडजस्टमेंट्स, छोटे-मोटे कॉम्प्रोमाइज़ेस करने पड़ते हैं। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप इतना ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ करें, आप सेल्फ को इग्नोर करें, सेल्फ को, सेल्फ की रिस्पेक्ट को इनफैक्ट मैं कहूँगी मेंटेन करते हुए, खुद को प्रायोरिटाइज करते हुए या खुद को इम्पोर्टेंस देते हुए जो एक you know compromises, adjustments, situation, circumstances आपसे डिमांड कर रहे हैं वो आप ज़रूर करें। ऐसा करेंगे तो इस वीक को बेहतर करेंगे, नहीं, नहीं तो फिर थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। और देखिए hangman is not a negative card, it's a neutral card, तो आप घबराएं ना, परेशान ना हो। बहुत ग्रेट कुछ इस वीक नहीं हो रहा है, लेकिन कुछ खराब भी नहीं हो रहा है। अगर आप थोड़ा सा अपना नज़रिया बदल लेंगे, थोड़ा सा अपना परसेप्शन बदल लेंगे चीज़ों को देखने का, डील करने का, तो इस वीक को आप बेहतर कर पाएंगे।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टू ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड है। तो देखिए दोनों ही फ्रंट्स के कार्ड कहीं स्टक एनर्जीज की बात करते हैं। इनफैक्ट दोनों ही रिवर्स हैं, तो दोनों ही स्टक एनर्जीज में से किसी ना किसी लेवल पे बाहर निकलने की बात करते हैं। अब देखिए पर्सनल फ्रंट में हो सकता है कि पीछे आप बहुत सारी चीज़ों को देख के अनदेखा कर रहे थे, सुन के अनसुना कर रहे थे और कहीं एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे थे। आपको डिसीजन चॉइसेस लेने की ज़रूरत थी, आप नहीं ले पा रहे थे और इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि बस बहुत हो गया, आपको अपने आप को इस एनर्जी में से बाहर निकालना ही है। चीज़ों को अनदेखा करने से, अनसुना करने से कोई भी मसला हल नहीं होता है। इस चीज़ को आप समझ रहे हैं और कहीं इसी के ऊपर आप एक्शन भी ले रहे हैं, यानी कि किसी लेवल पे इस चीज़ को आप बेहतर करना चाह रहे हैं, इम्प्रूव करना चाह रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत ज़्यादा ही इन्हीं एनर्जीज़ में आप डीप जा रहे हैं। तो देखिए मैं आपको यही कहूँगी कि आंखें बंद कर लेने से कुछ भी हमारी लाइफ में सॉल्व नहीं होता है। जब you know owl या फिर कबूतर, कबूतर I think कबूतर बिल्ली को देखकर आंखें बंद कर लेता है तो बिल्ली उसके और नज़दीक आती रहती है और एक टाइम आता है उसको खा जाती है। उस टाइम पे आइडियल सिचुएशन यही होती है कि कबूतर वहाँ से उड़ जाए। और यही आप लोगों के लिए भी मैसेज रहेगा कि जो भी सिचुएशन है, सर्कमस्टांसेस हैं, उनके लिए आंखें बंद करने से आप कभी भी उसको नहीं सॉल्व कर पाएंगे। थोड़ा बहुत ज़रूर स्टार्टिंग में मुश्किल होगा, थोड़ा बहुत ज़रूर चैलेंजिंग हो सकता है, लेकिन उसको सॉल्व करने का तरीका यही है कि आप अप फ्रंट होकर इसको डील करें। इस चीज़ का ख्याल रखेंगे, ये वीक आपका बेहतर जाएगा, आप बहुत अच्छा फील करेंगे। और अगर इस चीज़ का ख्याल नहीं रखा तो हो सकता है इस वीक आप इस चीज़ को नहीं रियलाइज़ कर पा रहे हैं, लेकिन इसी की वजह से आगे चलकर आप परेशान हो सकते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए मैसेज है all that glitters is not gold. और बहुत ही क्लियर मैसेज है, हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती है। तो जो भी चीज़ आपको बहुत अट्रैक्ट कर रही है, बहुत अच्छी लग रही है, वो कोई इंसान भी हो सकते हैं, कोई you know काम भी हो सकता है, आप थोड़ा सा पॉज करके उसको और ज़्यादा समझ लें और ज़्यादा जानने की कोशिश करें। सिर्फ एक फिजिकल अट्रैक्शन से या फिर आउटर अट्रैक्शन से आप ना डिसाइड करें कि ये चीज़ बहुत बेहतर है और ये चीज़ आपके लिए सही है। आप ज़रूर थोड़ा सा डीप में चीज़ों को जाएं और ज़्यादा समझने की कोशिश करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए the moon का कार्ड है। इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आपका।